गौर्द गौड़ गुचर, कॉमिक्स में एक बहुत ज़्यादा पौरपुल और इस्ट्रॉंग सूपर विलन है जो कि देवताव से बहुत ज़्यादा नफरत करता है और उसे मिल जाती है सूपर पावर्स जिसके बाद वो निकल पड़ता है एक एक करके सभी देवताव को म पावर्पुल है और उसे गौर्द गौड़ गुचर क्यों कहा जाता है और साथ हम कॉमिक्स से गौर्द के कुछ पावर्पुल मुमेंट्स के बारे में भी डिसकर्ज करेंगे तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखना और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल और इस वीडियो की एंड स्क्रीन में मिल जाएगी तो उसे भी आप चेक आउट जरूर कर लेना तो चलिए अब बात करते हैं गौर्द कितना ज़्यादा पावर्पुल है उस बारे में तो गौर्द को आल ब्लैक दे नेक्रो सोट मिलने के बाद गौर्द बहुत ज्यादा पावर्पुल बन जाता है और वो निकल पड़ता है देवताव से रिवेंज लेने के लिए और एक एक करके कई पावर्पुल और इस्ट्रोंग गौर्द को मार देता है और इतनी बेरहमी के साथ गौर्द को मारने की वज़े से ही उसे गौर्द तक गौर्द बुचर का ट तो जब गौर को पहली बार यह weapon मिला तो उसने गौर की body पर एक armor की form ले ली जिसके बाद गौर इस्पेस में भी travel कर सकता था इसकी help से गौर की body पर extra artificial body part भी create हो सकते हैं औल ब्लेक की वज़े से गौर की strength, speed, stamina और durability बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं जिसकी वज़े से गौर गौर को इतनी आसानी से मार पा रहा था गौर ने कई बार थोर के साथ fight की और उसने अपनी sword से थोर को 7-8 बार मार भी दिया था लेकिन अपने immortal nature के चलते थोर हर बार survive कर जाता था गौर की necro sword black hole में भी survive कर सकती हैं और black hole को absorb भी कर सकती हैं और इसकी power से weapon भी create कर सकता है गौर और वह एक living army भी create कर सकता है जो इतनी ज़्यादा powerful है कि वर्दी थोर को उन्हें हराने में कई घंटो लग गए थे King Thor के according गौर की इस army ने पिछले 900 सालों से escort पर तभाही मचा रखी हुई थी और उससे परहसान होकर King Thor ने गौर के समने गुठने टेक दिये एक बार गौर को पूरी दर destroy भी कर दिया गया था पर all black ने उसे फिर से जिंदा कर दिया था गौर ने God of torture को भी torture कर दिया था सच के लिए और यह सारी फिट्स उसकी powers का एक छोटा सा पार्ट है गौर थैनोस जितना universal level damage करने में भी capable है क्योंकि कॉमिक्स में गौर ने एक बार God bomb बनाने का try किया था जिससे कि हर universe की time stream के God एक ही बार में खतम हो जाए हाला कि इस process में कई normal humans भी मर सकते थे लेकिन गौर को इस बात की कोई चिंता नहीं थी क्योंकि उसका mission था एक Godless age create करना कॉमिक्स में गौर को हराने के लिए तीन अलग अलग थोर को एक साथ आना पड़ा और उसके साथ fight करनी पड़ी थी अब आपको पता लग ही गया होगा कि गौर कितना ज़्यादा powerful है वैसे इन से powers के साथ गौर की weakness भी है जिसे यूज करके उसे हराया जा सकता है एक्स्ट्रिम हीट और स्वादिक गौर की weakness है और इसके साथ ही अगर किसी तरह से All Black को गौर की बोड़ी से अलग कर दिया जाए तो उसे हराना और भी आसान हो सकता है तो यह थी गौर की powers और कुछ powerful moments जिसे जानने क के बाद आप आईडिया लगा ही सकते हैं कि मूवी में हैं दो दो थोर की जरूत क्यों परने वाली है वैसे गौर जैसे powerful villain को मूवी में कैसे present किया जाता है यह तो मूवी देखकर ही पता चलेगा लेकिन फिर भी गौर को थोर के साथ fight करते हुँँ देखना कापी ज्यादा इंट्रेस्टिंग होगा अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ओन कर लेना क्योंकि यहाँ पर ऐसे ही वीडियो में आपके लिए लाते रहता हूँ